Hello student, welcome to C R international online classes. बेटा अभी हमने पिछली वीडियो में 1857 के रिवोल्ट के बारे में डिस्कस किया था कि 1857 रिवोल्ट्स के बाद अंग्रेज़ों ने किस तरीके से कानून बनाए और कैसे अपने काम करने के तरीकों है तरीकों को है वो उन्होंने बदला। आज हम आपका चैप्टर नंबर सिक्स है वो स्टार्ट करने जा रहे हैं। चैप्टर नंबर सिक्स है आपका कॉलोनिज्म एंड द सिटी, यानी उपनिवेशवाद और शहर। ये हिस्ट्री का चैप्टर नंबर सिक्स है। देखो अभी आपने पहले इसमें एक चैप्टर पढ़ा था कि अंग्रेजी यानी उपनिवेशवाद के तहत भारत का जो कृषि तंत्र है वो कैसा था, यानी भारत के जो किसान है वो कैसे कृषि करते थे। अब आप पढ़ेंगे कि उपनिवेश यानी अंग्रेजों की गुलामी के दौरान भारत के जो शहर हैं उन शहरों की क्या कंडीशन थी, कैसे शहर है वो डेवलप हुए। ठीक है, तो इसमें फर्स्ट आता है आपका औपनिवेशिक शासन में शहरों का क्या हुआ, कि जो औपनिवेशिक शासन था उसमें शहरों का है वो क्या हुआ। <clears throat> अठारहवीं सदी में के अंत में यानी एटीन सेंचुरी के अंत में कलकत्ता, मद्रास और बम्बई, बम्बई मीन्स जो मुंबई का ही पुराना नाम है बम्बई, ठीक है। अठारहवीं सदी के अंत में कलकत्ता, बम्बई, मद्रास का महत्व प्रेसिडेंसी शहरों के रूप में तेजी से बढ़ रहा था। यानी अठारहवीं सदी के अंत में कलकत्ता, मद्रास और बम्बई ये जो शहर थे, इन शहरों का महत्व प्रेसिडेंसी शहरों के रूप में तेजी से बढ़ रहा था। ये सत्ता के केंद्र बन गए। और ये क्या है कि सत्ता के केंद्र है वो बन गए। देखो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि ब्रिटिश भारत की जो राजधानी था वो पहले क्या था, कलकत्ता ही था। ठीक है, अब ये कलकत्ता, मद्रास और बम्बई इन प्रेसिडेंसी शहरों का महत्व अठारहवीं सदी के अंत में तेजी से बढ़ने लगा और ये सत्ता के केंद्र है वो बन गए। खास चीज़ों के उत्पादन वाले बहुत सारे शहर, अब बहुत सारे ऐसे शहर जिनमें कुछ खास चीज़ों का उत्पादन होता था, ठीक है, वो उन खास चीज़ों के लिए ही जाने जाते थे, इस उत्पादन होता था, इसलिए पिछड़ने लगे क्योंकि वहाँ जो चीज़ें बनती थी उनकी मांग घट गई थी। अब वो दौड़ में वो शहर है वो पीछे रहने लगे, पीछे इसलिए रहने लगे, पिछड़ने लगे क्योंकि वहाँ जिन चीज़ों, जिन खास चीज़ों के उत्पादन होता था उन चीज़ों की मांग है वो घट गई थी, यानी उन चीज़ों की मांग बाजार में अब घट गई थी।
जब अंग्रेजों ने स्थानीय राजाओं को हरा दिया, कि जब अंग्रेजों ने भारत के स्थानीय राजा थे, यहाँ के जो लोकल राजा थे, उन राजाओं को हरा दिया और शासन के नए केंद्र पैदा हुए, और शासन के यानी शासन करने के जो नए केंद्र है पैदा हुए, तो क्षेत्रीय सत्ता के पुराने केंद्र ढह गए। तो जो क्षेत्रीय सत्ता थी, यानी जो क्षेत्र यहाँ के स्थानीय राजाओं की जो सत्ता थी या क्षेत्रीय जो सत्ता थी, उसके जो पुराने केंद्र थे वो ढह गई, वो नष्ट है वो हो गए। इस क्रिया को विशहरीकरण कहा जाता है और इस क्रिया को विशहरीकरण है वो कहा जाता है, यानी पुराने जो क्षेत्रीय केंद्र थे सत्ता के वो ढह गए, या जो पुराने शहर थे जो अपनी कुछ खास चीज़ों के उत्पादन के लिए जाने जाते थे वे पिछड़ने लगे। इस प्रक्रिया को विशहरीकरण की प्रक्रिया है वो कहा जाता है। ऐतिहासिक शाही शहर दिल्ली। अब देखो दिल्ली ऐतिहासिक शाही शहर, अब भारत की प्रेजेंट टाइम पर कैपिटल क्या है? न्यू दिल्ली। तो दिल्ली है, दिल्ली का इतिहास बहुत पुराना है। दिल्ली काफ़ी टाइम उज, काफ़ी बार उजड़ा है और काफ़ी बार है वो बसा है, ठीक है। ऐतिहासिक शहर दिल्ली 19वीं सदी में एक धूल भरा कस्बा था, यानी ऐतिहासिक शहर दिल्ली 19वीं सदी में क्या था? एक धूल भरा कस्बा था, यानी यहाँ पर ज़्यादा महत्व है वो या ज़्यादा डेवलपमेंट है वो नहीं थी। परंतु 1912 में ब्रिटिश भारत की राजधानी बनने के बाद इसमें जान आ गई, लेकिन 1912 में ब्रिटिश भारत की राजधानी बनने के बाद दिल्ली में एक नई जान है वो आ गई। अब हम देखते हैं कि दिल्ली है वो भारत की राजधानी है और उसमें काफ़ी डेवलपमेंट है और एक अच्छा शहर है, लेकिन दिल्ली में क्या है कि पोल्यूशन है वो बहुत ज़्यादा है, वो एक पोल्यूटेड सिटी है। लेकिन 1912 में ब्रिटिश भारत की राजधानी बनने के बाद दिल्ली में है वो जान आ गई और ब्रिटिशों ने दो वास्तुकारों को नियुक्त किया जिन्होंने नई दिल्ली का डिज़ाइन है वो तैयार किया और जो नई दिल्ली बसाई गई वो बिल्कुल वेल मैनेज तरीके से डिज़ाइन करके हुए ही बसाई गई है। <clears throat> दिल्ली हजारों साल तक राजधानी रह चुका है। अब जो दिल्ली है वो हजारों साल तक राजधानी शहर है वो रह चुका है। यमुना नदी के बाएं किनारे पर, अब यमुना नदी है वो दिल्ली के बाएं तरफ से गुजरती है, तो यमुना नदी के बाएं किनारे पर लगभग 60 वर्ग मील के छोटे से क्षेत्रफल में, कि यमुना नदी के बाएं किनारे पर लगभग 60 वर्ग मील के छोटे से क्षेत्र में, यानी 60 वर्ग मील 60 स्क्वायर किलोमीटर मील छोटे से वर्ग क्षेत्र में 14 राजधानियां यानी 14 राजधानियां अलग-अलग समय पर बसाई गई। यानी 14 छोटे से 60 मील के छोटे से वर्ग क्षेत्र में 14 राजधानियां अलग-अलग समय के ऊपर यानी अलग-अलग टाइम पीरियड के ऊपर बसाई गई। सबसे शानदार राजधानी शाहजहां ने बसाई थी और सबसे अच्छी जो राजधानी है या हम कह सकते हैं कि सबसे शानदार जो राजधानी है वो शाहजहां ने बसाई थी, शाहजहानाबाद।
ठीक है, शाहजहां ने शाहजहानाबाद जो राजधानी है वो बसाई थी। शाहजहानाबाद की स्थापना 1639 ईस्वी <coughs> शाहजहानाबाद की स्थापना 1639 ईस्वी में शुरू हुई। इसके भीतर एक किला, महल और बगल में सटा शहर था कि इसके बीच में एक किला, महल और बगल में बिल्कुल इसके साथ लगता हुआ एक शहर था। लाल किले के पश्चिम की ओर, अब लाल किला रेड फोर्ट, ठीक है, लाल किले के पश्चिम की ओर 14 दरवाजों वाला पुराना शहर था, यानी उस शहर के 14 दरवाजे थे उसमें एंट्री करने के अलग अलग, ठीक है। तो लाल किले के पश्चिम की ओर 14 दरवाजों वाला पुराना शहर था। जामा मस्जिद जैसी भव्य मस्जिद भी थी, और जामा मस्जिद जैसी जो भव्य मस्जिद है वो भी इस शाहजहानाबाद शहर में ही थी, जो उस टाइम पर सबसे ऊंची मस्जिद है वो थी, और जो अपने ऐतिहासिक महत्व के लिए जानी जाती थी, ठीक है। इससे ऊंची कोई जगह नहीं थी, और उस प्रेजेंट टाइम के ऊपर इससे ऊंची कोई जो जगह है वो नहीं थी। चांदनी चौक, ये दिल्ली की बात हुई शाहजहानाबाद की, चांदनी चौक के बीच से नहर जाती थी, जिससे शहर में पानी की आपूर्ति की आपूर्ति है वो की जाती थी। यानी चांदनी चौक से शहर के बीचों बीच शहर जाती थी, जिससे शहर में पीने के लिए पानी है वो आता था। शाहजहां के समय दिल्ली सूफी संस्कृति का भी अहम केंद्र थी, और जिस समय शाहजहां भारत का जो सम्राट था उस टाइम पर दिल्ली है वो सूफी संत सूफी संस्कृति का भी अहम केंद्र, यानी एक मेन सेंटर पॉइंट है वो हुआ करती थी। यहाँ कई दरगाह, ठीक है, यहाँ पर कई दरगाह, खानकाह, ईदगाह थे, लेकिन यह शहर भी आदर्श शहर नहीं था। लेकिन यह जो शहर है इसको भी आदर्श शहर यानी एक अच्छा शहर है वो नहीं माना जाता था। यह भी एक आदर्श शहर है वो नहीं था। अमीर और गरीब के बीच बहुत गहरा फासला था। अब उस इस टाइम पर भी अमीर और गरीब के बीच बहुत गहरा फासला था, जो आपस में भेदभाव या भिन्नता का या ये कहें कि हम झगड़ों का कारण है वो बनता था, क्योंकि अमीर और गरीब के बीच में खाई है वो उस टाइम पर भी काफ़ी ज़्यादा थी। हवेलियों के बीच असंख्य कच्चे मकान थे। अब हवेली, एक तो देखो भव्य इमारत, अच्छी ऊंची ऊंची हवेलियां और उनके बीच में कच्चे मकान, तो ये क्या था, ये अमीरी और गरीबी के फासले को ये चीजें हैं वो प्रदर्शित करती थी कि हवेलियों के बीच में कच्चे मकान थे। शायरी और नृत्य संगीत की दुनिया सिर्फ मर्दों के लिए थी, और शायरी और नृत्य की जो नृत्य और संगीत की जो दुनिया थी वो सिर्फ मर्दों के लिए थी, महिलाओं को इस दुनिया में एंट्री नहीं है, महिलाओं के लिए चीज़ें नहीं हुआ करती थी। तो उस टाइम पर भी मर्द है वही मुख्य धारा या उन्हीं को ज़्यादा महत्व है वो दिया जाता था, महिलाओं को ज़्यादा महत्व है वो नहीं दिया जाता था।